Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं pharmacy law and ethics में हमारा नेक्स्ट चैप्टर पॉइजन, है ना। चैप्टर नंबर सेवन है ये, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं पॉइजन के बारे में। poison act आया था नाइनटीन नाइनटीन में, पॉइजन्स जो केमिकल है उनको कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। अब एक्चुअली क्या है, इस एक्ट में भी अभी हम पढ़ेंगे पॉइजन क्या है। ऐसा कुछ इस एक्ट ने डिफाइन नहीं किया, क्योंकि पॉइजन कुछ भी हो सकता है। हम नॉर्मल मेडिसिन खाते हैं जो कि हमारे फायदेमंद है, लेकिन उसकी ओवरडोज हो जाए तो वो पॉइजन बन जाता है। बात समझ में आ रही है? इसीलिए यहां पर पॉइजन को एज it is define नहीं किया गया। लेकिन हाँ, कुछ केमिकल्स हैं, कुछ स्पेसिफिक केमिकल्स वगैरह जो हैं जिनको खास पॉइजन कैटेगरी में डाला गया, जिनकी खास थोड़ी सी मात्रा वगैरह बढ़ जाती है तो क्या होता है, बॉडी के लिए हार्मफुल होता है। और कुछ नॉर्मली पॉइजन होते ही हैं, खा लो तो मर जाए आदमी, ठीक है। तो इसीलिए पॉइजन को इस एक्ट ने डिफाइन नहीं किया है, लेकिन कुछ सब्सटेंस को पॉइजन की कैटेगरी में डाला हुआ है, that's it. तो आओ देखें ये एक्ट क्या बोलती है। इंट्रोडक्शन की बात करें अगर हम लोग, तो इंट्रोडक्शन में हमारे पास क्या है, ये जो एक्ट है पास हुआ था थर्ड सितंबर नाइनटीन नाइनटीन में, है ना। ये याद रखेंगे, आपका एमसीक्यू क्वेश्चन है ये कि कब ये एक्ट आया था। This act passed with a view, इस एक्ट को पास किया गया था विद अ व्यू, एक सोच के साथ। वो सोच क्या थी? टू कंट्रोल द इंपोर्ट, हमें कंट्रोल करना है इंपोर्ट की जो पॉइजन है वो विदेशों से इंडिया में ना आए। ना आने का मतलब है कि आए तो लाइसेंस के थ्रू आए, लाइसेंस जिसके पास अथॉरिटी है वही लेके आए। पजेशन, जो पॉइजन को अपने पास रख रहे हैं, स्टोर कर रहे हैं या जो सेल कर रहे हैं, उनको कंट्रोल करना था। ऐसा ही नहीं कि कोई भी उठा करके खरीद रहा है, बेच रहा है, ऐसा नहीं, ठीक है। ये जो एक्ट था उस समय पूरे इंडिया में एक्सटेंड था, पूरे इंडिया में लागू था, एक्सेप्ट कहां, जम्मू एंड कश्मीर। हम सबको पता है जम्मू एंड कश्मीर में थोड़ा सा क्या था, जितने भी एक्ट उस समय लागू हुए थे वो कोई भी एक्ट जम्मू और कश्मीर में लागू नहीं था। लेकिन अब धीरे धीरे ये एक्ट जम्मू और कश्मीर में भी लागू हो जाएंगे। क्यों लागू हो जाएंगे सबको पता है, धारा तीन सौ सत्तर की वजह से, जो कि हट गई है, ठीक है ना। तो धीरे धीरे प्रोसेस चलेगी लंबी। जो जो एक्ट पूरी इंडिया में लागू थे और जम्मू और कश्मीर में लागू नहीं थे वो अब आने वाले समय में लागू हो जाएंगे जे एंड के में भी। ओके, अब इसका एक मेन चीज हमें यहां समझनी है कि according to the provisions of the act, जो एक्ट के प्रावधान है, पहलू है, उसके मुताबिक सेंट्रल गवर्नमेंट को इंपावर्ड किया गया, सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दी गई, ठीक है। Central government has empowered to regulate the import of poison. ध्यान रखना, सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर दी गई कि जो भी कंट्री के अंदर बाहर से पॉइजन मंगाया जा रहा है आप उसको कंट्रोल करोगे, ठीक है। वेयर एज जबकि जो वेरियस स्टेट गवर्नमेंट है, यानी कि अलग-अलग स्टेट में जो गवर्नमेंट है, उनको कहा गया कि भाई आपको पावर दी जाती है इस एक्ट के तहत कि आप रूल बनाएं रिगार्डिंग द पजेशन, मतलब कौन कौन रख सकता है स्टोर करने के लिए लेकर के, एंड सेल ऑफ पॉइजन, कौन रखेगा कौन बेचेगा, उसको लेकर के हर स्टेट गवर्नमेंट अपने अपने स्टेट में क्या बनाएगी, रूल बनाएगी, ठीक है, with in their respective territory, यानी कि अपने अपने इलाका, इलाका मतलब जो उनका स्टेट है, ठीक है। तो दो, एक बात क्लियर कर लो, एक मतलब दो बातें हैं, ठीक है। इंपोर्ट को कौन कंट्रोल कर रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट, और स्टेट के अंदर रूल रेगुलेशंस कौन देख रहा है, स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। तो इंपोर्ट के ऊपर सेंट्रल गवर्नमेंट का रूल रेगुलेशन चलेगा। ओके, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, बड़ा सिंपल हो गया। हमें क्या करना है, कंट्रोल करना है, किस चीज को रेगुलेट करना है, कंट्रोल करना है, import, possession and sale of poison, इस चीज को कंट्रोल करना था, इनके ऊपर निगरानी रखनी थी हमको। और दूसरा, to tighten the control over traffic in poison, जो पॉइजन का ट्रैफिक है, मतलब जितना चल रहा है इधर से उधर घूम फिर रहा है, उसको क्या करना है, टाइट रखना है, कि ऐसे ही नहीं फ्री हैंड हम किसी को भी दे दे या खरीद ले। तो ओवरऑल बात क्या हो गई, आप ये लाइन में लिख के आएँगे ना, objective regulate and control the import, possession and sale of poison, यही इसका मेन उद्देश्य था। ओके, डेफिनेशन की बात करें, जो डेफिनेशन की बात आती है तो यहाँ पर पॉइजन की डेफिनेशन जो है कह रहा है the act does not define the term poison, act poison को डिफाइन नहीं करता है, ठीक है। All substance specified as poison in notification, वो सारे सब्सटेंस पॉइजन की कैटेगरी में आते हैं जो कि नोटिफिकेशन के तहत टाइम टाइम पर गवर्नमेंट के द्वारा, अ, नोटिफिकेशन जारी किया जाता है कि ये केमिकल अब क्या है, पॉइजन है, ये केमिकल इतनी मात्रा के बाद अब पॉइजन है, तो समय समय पर नोटिफिकेशन आता रहता है under the act are to be deemed as poison. तो टाइम टाइम पे गवर्नमेंट नोटिफिकेशन निकालती रहती है, जैसे जैसे मतलब कुछ तो सब्सटेंस उस समय थे ही, और समय के साथ साथ देखती रहती है कौन से केमिकल ज्यादा हार्मफुल है जो पॉइजन की कैटेगरी में रखे जा सकते हैं, तो उनके लिए नोटिफिकेशन आता रहता है कि हाँ अब ये सारे केमिकल पॉइजन के अंदर आते हैं, ठीक है। लिस्ट ऑफ पॉइजन सब्सटेंस की बात करो तो यहाँ पे दो लिस्ट बना रखी है, लिस्ट ए और लिस्ट बी। लिस्ट ए के अंदर एकोनाइट, आर्सेनिक, कोका, डिजिटैलिस ये आते हैं। लिस्ट बी के अंदर essential oils of almond, chloroform, carbolic acid, all oxides of mercury, है ना। तो दो लिस्ट है, इसमें और भी चीजें हैं, तो फिलहाल मैं कुछ पॉइंट यहाँ मेंशन कर दिया एग्जांपल के तौर पे। तो ये लिस्ट बना रखी है, लिस्ट ए और लिस्ट बी, दो लिस्ट यहाँ पे मेंशन है हमारे पास। बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो यहाँ पे डेफिनेशन की बात क्लियर हो गई। अब बात करते हैं, फिर वही बात आ गई नीड ऑफ poison act. अगर कोई पूछ लेगी जरूरत क्या थी, तो जरूरत यहाँ पे वैसे हमारा काम पूरा हो जाता है, जो ऑब्जेक्टिव है वही जरूरत है, ठीक है। तब भी हम देखते हैं जरूरत क्यों थी। जरूरत इसलिए भी थी to avoid the malpractice, malpractice मतलब misuse of poison in case of using it to kill a person और एनिमल। जहर का इस्तेमाल हम लोग जानवरों को और इंसानों को मारने के लिए करते हैं। कितने सारे क्राइम होते हैं, जहर देकर उसको मार दिया, ठीक है, फलाने ने फलाने के गाय भैंस को जहर देके मार दिया, तो ये सब क्या होता है, रंजिश होती है ना, खुन्नस होती है। अच्छा तूने मेरा नुकसान किया, रुक जा, मैं तेरा नुकसान नहीं कर सकता, तेरे जानवर का नुकसान कर दूँगा मैं। होता है ना ये, किसी चीज में खाने पीने की चीजें मिला के किसी कुत्ते को जहर दे दिया, ये सब चीजें होती हैं, ठीक है। तो इसको कंट्रोल करना था, तो malpractice of poison, poison के मिसयूज को हमें रोकना है एक तो कि आप किसी भी इंसान या जानवर को ना मारे।
अब अगर जहर फ्रीली अवेलेबल रहेगा तो, तो फिर जरा आजकल क्या होता है, जरा सा गुस्सा आया, ठीक है, वो गया पाँच रुपए का जहर लाया, किसी खाने में मिला दिया, खत्म कर दी कहानी। <laughs> तो ये नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो mixing poison with fodder of cattle, है ना, जानवरों के चारे में जहर वगैरह मिला दिया जाता था। To avoid any sort of mischief, किसी भी प्रकार का मिसचीफ यानी कि गलत काम ना किया जाए पॉइजन के साथ। If the poison at certain dose is used in treatment, कई बार ऐसा होता है कुछ पॉइजन का है तो जहर लेकिन बहुत कम मात्रा में एज अ डोज ट्रीटमेंट की तरह इस्तेमाल होता है, है ना, इसी तरह इस्तेमाल होते हैं ट्रीटमेंट के लिए, ठीक है। अगर कुछ पॉइजन ऐसे हैं जिनकी बहुत छोटी सी मात्रा ट्रीटमेंट के तौर पे इस्तेमाल होती है, तो ऐसे पॉइजन को, अब छोटी मात्रा में तो मेडिसिन बन गई, वो बड़ी मात्रा में पॉइजन बन जाएगा। तो वही कह रहा है, if the poison at certain dose used in a treatment then avoid self medication. तो उस अवस्था में हमें लोग सेल्फ मेडिकेशन ना कर लें। भाई डॉक्टर को पता है कितनी डोज देनी है, अब आदमी लेके आया खरीद के कि हम खुद ही ठीक हो जाएँगे, खा लेंगे, तो अब पता चला उसने एक्स्ट्रा खा ली तो गया काम से। तो सेल्फ मेडिकेशन ना हो इस टाइप के पॉइजन का, उसके लिए भी रूल रेगुलेशन आए। To provide controlled medication by registered medical practitioner, ठीक है ना, मेडिकेशन को कंट्रोल किया जाना आरएमपी के द्वारा, डॉक्टर्स भी इसका मिसयूज ना कर पाए, उसको भी देखना था हमें। Also to prevent illegal sale of poison, है ना, हमें इलीगल गैर कानूनी खरीद फरोख्त रोकनी थी जहर की, इन द कंट्री और फ्रॉम अनदर कंट्री, या किसी दूसरी कंट्री से जहर मंगवा लिया जाता था, किसी को मारना है ना। बड़ा बड़ा स्टोरीज वगैरह देखी होंगी तुम लोगों ने, मूवीज वगैरह की, वहाँ से है ना, खास करके जो हॉलीवुड मूवीज होती है ना, कि एक ऐसा जहर वहाँ के जंगलों में मिलता है, उसको थोड़ा सा ला करके इंजेक्शन के थ्रू दे दिया या ये कर दिया, तो इस तरह का किसी भी टाइप का जहर या केमिकल इंपोर्ट ना हो सके फ्रॉम अनदर कंट्री, है ना। कई सारे केमिकल्स ऐसे होते हैं जो हमारी कंट्री में नहीं है लेकिन विदेशों में मौजूद हैं। बात समझ में आ रही है? तो इन सब चीजों को क्या करना था, हमें कंट्रोल करना था, इसीलिए poison act की हमें जरूरत पड़ी। अब बात करते हैं पजेशन और स्टोरेज ऑफ पॉइजन, यानी कि जब आप पॉइजन को पजेस करते हैं, मतलब पजेस करने मतलब अपने पास रख रहे हैं, तो आप उसको स्टोर करेंगे, तो किस प्रकार आप उसको पजेस करेंगे या स्टोर करेंगे, उसके बारे में कुछ बातें बताई गई हैं। कहा गया है इस एक्ट में कि लीक प्रूफ कंटेनर होने चाहिए सारे के सारे, कोई भी कंटेनर में लीकेज नहीं होना चाहिए, and easily distinguished from other by touch. और यहाँ तक कि वो कंटेनर ऐसा होना चाहिए कि गलती से अगर मान लो ध्यान कहीं और है, आप बोतल को छू रहे हो, तो छूते ही पता चल जाए कि अरे ये तो जहर की बोतल है, मतलब ये पॉइजनस सब्सटेंस है, ठीक है। कभी गलती से ध्यान भटकता है, छूने भर से आपको बोतल से पता चल जाए कि ये पॉइजनस है, ठीक है। अगर आप रिटेल शॉप में हैं या आपकी रिटेल शॉप है या जगह है जहाँ पर आप इसको स्टोर करते हैं, तो आप पॉइजन को स्टोर करने के लिए एक अलग सेपरेट कपबोर्ड या ड्रॉअर, एक कपबोर्ड मतलब अलमारी, पॉइजन सब्सटेंस एक अलग अलमारी में रखेंगे आप, ठीक है। अगर प्रीमाइसिस है, आपकी कोई जगह है, गोदाम वगैरह टाइप का है, तो सेपरेट पार्टीशन, आप एक अलग पार्टीशन कर देंगे, पॉइजनस वाले सब्सटेंस अलग स्टोर करेंगे और आ, क्या कहते हैं, नॉन पॉइजनस वाले सब्सटेंस अलग स्टोर करेंगे। And no customer should be allowed to enter, और उस जगह पर कोई भी कस्टमर को अलाउड नहीं करना है। शेल्फ, ठीक है, solely for poison and no food should be, अगर जिस शेल्फ, शेल्फ मतलब होता है जिस आ, खाने में आपने पॉइजन को रखा हुआ है, ठीक है, तो वो सिर्फ और सिर्फ सोलली मतलब अकेला, सिर्फ और सिर्फ पॉइजन के लिए होना चाहिए। No food should be kept directly on the shelf, उस शेल्फ पर जहां पर पॉइजन रखा हुआ है खाने की किसी भी प्रकार की चीज आप वहां पर नहीं रखेंगे, ठीक है। Then अगर बात करें, ये तो हो गई रिटेल शॉप की। इंस्टीट्यूशन, इंस्टीट्यूशन मतलब यूनिवर्सिटीज वगैरह होती है, कॉलेज वगैरह होती है, एक्सपेरिमेंट्स वगैरह होते हैं, तो कई बार केमिकल्स होते हैं जो कि पॉइजनस कैटेगरी में आते हैं, उनका यूज होता है। तो कह रहा अगर ऐसी अवस्था में है कि इंस्टीट्यूशन के अंदर उसका इस्तेमाल हो रहा है, तो साफ साफ बोला गया है इंचार्ज ऑफ पर्सन, जो इंचार्ज है, जो प्रैक्टिकल करवा रहा है या उसका इस्तेमाल करवा रहा है, appointed by the governing body, वहां पे जो उस इंस्टीट्यूट को गवर्न कर रही है उसके द्वारा जो इंचार्ज है और person in charge of the institution, ठीक है ना, वो क्या होगा, हर एक चीज के लिए जिम्मेदार होगा। Poison mentioned in first schedule, जो एक्ट में फर्स्ट शेड्यूल है उसमें जो पॉइजन मेंशन्ड है उनको कपबोर्ड और ड्रॉर और on a shelf solely reserve for the purpose and container must also be made distinguishable from the other. कह रहा है जो पॉइजन फर्स्ट शेड्यूल में मेंशन है उनको अलग से एक अलमारी में या ड्रॉअर में या अलग से उनकी एक शेल्फ आपको रखनी है रिजर्व, ठीक है ना, फॉर द पर्पस, यानी कि स्टोर वगैरह करने के लिए। And must also be made distinguishable from others, और वो जो कंटेनर होंगे वो कुछ ऐसे होने चाहिए, container must also be, container ऐसे होने चाहिए कि वो डिस्टिंग्विशेबल, दूसरों से डिस्टिंग्विश, अलग-अलग पहचानना उनको आसान हो सके दूसरों से। बात समझ में आ रही है। Place where poisons are required to be stored, ठीक है, हमको पॉइजन वहां रखने हैं जहां पे हमें स्टोर करने की जरूरत है, ठीक है। तो कह रहा है at regular time intervals should be inspected, जो जगह है जहां पर स्टोर किया गया है पॉइजन, वहां समय समय पर आ, जो इंस्पेक्शन है किसके द्वारा, फार्मासिस्ट के द्वारा या जिस पर्सन को अपॉइंट किया गया है इस पर्पस के लिए कि भैया समय समय पर आके चेक कर लिया करो पॉइजन वगैरह सही से रखे गए हैं हमारे इंस्टीट्यूट में नहीं रखे गए हैं, वो आकर के टाइम टाइम पे चेक करेगा कि ये सही जगह पर और सही तरीके से स्टोर है या नहीं है, ठीक है। तो ये मेरे ख्याल से बातें एक बार पढ़ने के बाद चैप्टर छोटा है और आसान है, एक बार पढ़ के समझ लेंगे तो बहुत सी बातें आप मन से बना के भी लिख सकते हैं, मतलब सावधानी वाली चीजें हैं, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएंगे तो मन से बना सकते हैं।
ठीक है, अब ये हो गया पजेशन, जब आप स्टोर करते हैं तो कैसे स्टोर करेंगे। अब वो बात कर रहा है स्टोर करना और सेल करना। स्टोर करने के बाद जब आप सेल भी करेंगे तो पजेशन एंड सेल, तो सेल करने को लेकर के यहां पर कुछ बातें बता रहा है। वो कह रहा है स्टेट गवर्नमेंट मेक रूल्स, अगर जब आपको सेल करना है, पजेस रखना है और सेल करना है, ऊपर केवल बात रखती रखना कैसे है, यहां पे कह रहा है रखना है और सेल करना है। तो स्टेट गवर्नमेंट इसके लिए रूल बनाती है और रेगुलेशन बनाती है the possession and sale of poison. ठीक है, चाहे वो होलसेल हो या रिटेल हो, दोनों ही प्रकार के सेल के लिए स्टेट गवर्नमेंट रूल रेगुलेशन बनाती है विद इन होल और any part of the territory under its administration. या तो जो टेरिटरी उसके, आ, उसमें आती है, शासन में आती है, या तो पूरी स्टेट के लिए बना सकती है या कुछ पार्ट्स ऑफ स्टेट, आ, स्टेट से कुछ हिस्सों के लिए बना सकती है जहां पे उसको लगता है कि, आ, ज्यादा माल प्रैक्टिस हो सकती है पॉइजन की, तो डिपेंड करता है। आल्सो एम्पावर्ड टू रेगुलेट, और साथ साथ में एम्पावर्ड ताकत दी गई है स्टेट गवर्नमेंट को to regulate the possession of any specified poison in local area. ठीक है, कि वो किसी लोकल एरिया में, हो सकता है किसी खास एरिया में किसी खास तरह का पॉइजन ज्यादा बिकता हो, जिसकी वजह से क्या हो रहे हैं, मर्डर हो रहे हैं, उसका गलत इस्तेमाल हो रहा है, गाय भैंसों को पॉइजन दिया जा रहा है। ठीक है, ऑकर एंड सच इंस्टेंसेस, और इस तरह की घटनाएं, सच इंस्टेंसेस आर फ्रीक्वेंट, जहां पर ऐसा है कि मर्डरिंग हो रही है, मिस्चीफ हो रहा है, पॉइजन हो रहा है कुछ लोकल एरिया में, पूरे स्टेट में नहीं, मान लो कुछ एक आध कोई शहर है या गांव है जहां पे ज्यादा हो रहा है, तो उस पर्टिकुलर एरिया में और सख्ती कर देगी, वहां पे अलग से रूल रेगुलेशन थोप देगी। ठीक है ना। Also empower to regulate the possession of any specified poison, किसी खास तरह का पॉइजन वो कह देगी इस एरिया में ये वाला केमिकल होना ही नहीं चाहिए, इस एरिया के बाहर भले हो, यानी कि किसी डिस्ट्रिक्ट को मेंशन कर देगी इस डिस्ट्रिक्ट में ये वाला केमिकल नहीं होना चाहिए, मना साफ। क्यों? क्योंकि उस डिस्ट्रिक्ट में ये सारी घटनाएं ज्यादा घट रही हैं, तो किसी लोकल एरिया के लिए वो अलग से भी रूल क्रिएट कर सकती है। ठीक है, तो स्टेट गवर्नमेंट क्या करती है, स्टेट गवर्नमेंट रूल बनाती है किसके लिए, फॉर ग्रांट ऑफ लाइसेंस। अगर पॉइजन रखना है, खरीदना है, बेचना है, तो उसके लिए आपको खरीदना नहीं, मतलब रखना है और बेचना है तो आपको लाइसेंस चाहिए होगा। तो कह रहा है होलसेल और retail of any specified poison, ठीक है, उसके लिए क्या होता है, लाइसेंस ग्रांट करती है किसके लिए, होलसेल के लिए और रिटेल के लिए। ठीक है, also fix the fees to be paid for such licence, और साथ साथ में वही तय करती है कि कितनी फीस आपको लाइसेंस के लिए देना होगा। क्लासेस ऑफ लाइसेंस, वो, अ, लाइसेंस की क्लासेस भी डिसाइड करती है। हो सकता है आप किस कैटेगरी का केमिकल रख रहे हो, उसकी पॉइजनस की क्षमता कितनी है। कई बार ऐसा होता है ना, हम लोग, कुछ लोग होते हैं कि जैसे कि हार्मफुल केमिकल था, पेस्टिसाइड था, कुछ था, पी लिया। कुछ पेस्टिसाइड हार्मफुल केमिकल ऐसे होते हैं कि पीते ही आधे घंटे में आदमी मर जाता है। कुछ ऐसे होते हैं कि 24 घंटे का समय मिल जाता है, उल्टी वगैरह होती है, बेहोश हो जाता है, लेकिन 24 घंटे या 48 घंटे के बाद आदमी की मौत होती है अगर ट्रीटमेंट ना मिले। तो अलग अलग कैटेगरी है। तो उसी प्रकार से classes of licenses for possession and sale of poisons are to be given. अलग अलग क्लासेस कैटेगराइज की गई हैं रखने के लिए और बेचने के लिए, and categories of people to whom the poison may be sold. और साथ साथ में लोगों की भी कैटेगरी बनाई है, आप और हम जाके उस केमिकल को नहीं ले सकते, ठीक है, उसके लिए खास कैटेगरी बनी हुई है कि हाँ ये इंसान आएगा तो इसको ही देना है, या कोई खास प्रिस्क्रिप्शन है, या मान लो कोई फार्म है या किसी खास तरह की चीजें हैं जहाँ पे वो केमिकल इस्तेमाल होता है, तो ऑथराइजेशन लेटर होना चाहिए कि हाँ हमें ये वाला पॉइजन चाहिए, हमें यहाँ इस्तेमाल करना है। तो हर किसी को नहीं मिलता है। तो categorisation of people to whom the poisons may be sold, और उन लोगों का भी कैटेगराइज कर रखा कि आप ये किसको बेचेंगे, ऐसे नहीं राह चलते किसी को बेच देंगे। ओके, मैक्सिमम क्वांटिटी भी डिसाइड करती है, ठीक है, कि एक बार में कितनी मैक्सिमम क्वांटिटी आप किसी एक इंसान को दे सकते हो। तो maximum quantity of poison that may be sold to a person, ये भी डिसाइड किया जाता है, ठीक है। तो मेक रूल फॉर, पूरा सेंटेंस पढ़ें, state government make rule for maximum quantity of poison that may be sold to a person, ये हुआ पूरा सेंटेंस, ध्यान रखना, ये लाइन आगे जोड़ते जाएँगे। State government make rule for grant of licence, state government make rule for classes of licence for possession of sale and poison, state government make rule for maximum quantity of poison that may be sold to a person. जैसे कि यहां पर एक एग्जांपल बताएं, ठीक है, कोडीन कफ प्रिपरेशन, कोडीन की बात करें, कोडीन का तो फॉर्मूला बदल दिया गया है आज से कुछ साल पहले। उसके अंदर जो कोडीन था ना, तो उसके अंदर जो केमिकल था वो कैसा होता था, नशीला, मतलब आके नींद से आ जाती थी और कुछ लोगों को हल्का हल्का नशा सा भी होता था। तो अब कोडीन का केमिकल फॉर्मूला चेंज कर दिया गया इसी वजह से। तो खैर अगर उस कोडीन की बात करें तो प्रिपरेशन की, तो उसमें बोला हुआ है not more than 240 M L to any individual, किसी भी एक को एक बार में 240 एम एल से ज्यादा नहीं देना है। यानी कि हम 240 एम एल से बात करें, अगर 60-60 एम एल की बोतल है, ठीक है, या 100-100 एम एल की बोतल है, 100-100 एम एल की बोतल है तो ढाई बोतल मान लो लगभग, तो आप मैक्सिमम दो ही बोतल देंगे, तीन बोतल नहीं दे सकते टू एनी इंडिविजुअल। और not more than one codeine preparation to be dispensed at one time, ठीक है। अगर प्रिपरेशन की बात करें तो ये हो गया अगर पूरा कंटेनर है उसमें से निकाला 250 एम एल, और प्रिपरेशन की बात करें तो a one preparation at a time, यानी कि एक सीसी है कोडीन की कफ सिरप, तो वो एक ही बार एक देंगे, एक बार में दो नहीं दे सकते आप, ठीक है। ये रूल रेगुलेशन थे। मेंटेनेंस ऑफ रजिस्टर, गवर्नमेंट कहती है कि रूल बनाती है कि आपको एक रजिस्टर मेंटेन करना है सेल के लिए, ठीक है, कि आपने कहाँ किसको कैसे बेचा है, उस रजिस्टर का कुछ ये नमूना है, सीरियल नंबर, लाइसेंस नंबर क्या है, बिल डेट क्या है, अमाउंट कितना खरीदा गया, कितना बेचा गया, कितना स्टॉक बचा, signature of the buyer, special कोई नोट, अगर कोई कोई खास स्पेशल नोट है कि कुछ बकाया है या कुछ एक्स्ट्रा गया है, और उसका एड्रेस।
इस तरीके से आपको एक रजिस्टर मेंटेन करना है। फिर कह रहा है state government make rules, rules बनाती है for safe custody of poison. Poisons की सेफ कस्टडी यानी जब आप रख रहे हैं अपने पास उसको सेफली रखना है और लेबल करना है वेसल्स को, जो भी कंटेनर है उसको प्रॉपर लेबलिंग होनी चाहिए ताकि दूर से समझ में आ जाए ये कौन सा पॉइजन है, क्या पॉइजन है, ठीक है। Labelling of vessels and covering etcetera in which poisons are stored for sale. तो जो भी कंटेनर के अंदर पॉइजन रखा गया है उसकी प्रॉपर लेबलिंग होनी चाहिए, ठीक है, और सेफ कस्टडी प्रॉपर उसका रखरखाव होना चाहिए, वो उसके लिए रूल बनाती है। प्लस क्या है, आ, state government make rule for inspection, जांच है ना, अगर आपके पास लाइसेंस है पॉइजन को रखने का तो इंस्पेक्शन भी करवा देती है वो, है ना, जो अपने जैसे ड्रग इंस्पेक्टर वगैरह होते हैं वो आएंगे आपको बाकायदा इंस्पेक्ट करेंगे आपका लोकेशन को, आपकी प्रीमाइसिस को, ठीक है। तो कह रहा है इंस्पेक्शन बाय पर्सन, एक इंसान के द्वारा on the behalf of state government, जो स्टेट गवर्नमेंट की तरफ से होता है वो आके आपको आपके लोकेशन को, आपके जगह को जहां आप स्टोर कर रहे हैं, बेच रहे हैं, उसको चेक कर सकता है, ठीक है। And record maintain for the their sale, और सारे के सारे जो रिकॉर्ड वगैरह है उसको चेक कर सकता है, जांच पड़ताल कर सकता है कि सब कुछ ठीक से हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो ये स्टेट गवर्नमेंट वाला पार्ट थोड़ा सा ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ठीक है आप इस वाले पार्ट को थोड़ी सी इंपॉर्टेंट देंगे क्योंकि इस चैप्टर में यही एक ऐसा टॉपिक है जहां पे थोड़ा सा लिखने लायक मैटर है, बात बाकी छोटे छोटे टॉपिक है। क्लियर है बातें। नेक्स्ट इंपोर्ट ऑफ पॉइजन। अब इंपोर्ट ऑफ पॉइजन में कुछ है ही नहीं। कह रहा है central government gives licence for import of poison. Central government import of poison के लिए लाइसेंस देती है। Without licence import of poison is prohibited, मतलब मनाही है। बिना लाइसेंस के आप किसी प्रकार के पॉइजन को इंपोर्ट नहीं कर सकते हैं। Persons licensed to import poison should follow all the condition specified under the act. जिस इंसान के पास लाइसेंस है इंपोर्ट पॉइजन को इंपोर्ट करने के लिए, शुड फॉलो, उसको करना चाहिए, वो सारी कंडीशंस फॉलो करने चाहिए जो एक्ट में मेंशन है। Poison must be imported across one of the defined custom frontiers. जो पॉइजन इंपोर्ट किया जाएगा वो जो, आ, फ्रंटियर, जो जो लोकेशन है इंपोर्ट करने की, है ना, जैसे बंदरगाह वगैरह होते हैं या एयरपोर्ट वगैरह जो भी है, जो फिक्स लोकेशन है आपको उसी के थ्रू लेके आना है। जो मार्क किया, मान लो बाहर से मंगवा रहे हैं तो आप उसको वही रूट बताएंगे, भैया इसी रूट से भेजना हमको, किसी और रूट से अलाउ करेगा ही नहीं वो। क्लियर है बातें? ठीक है, तो कहीं ना कहीं यहां पर हमारे पास जो मेन मेन टॉपिक थे वो खत्म हो जाते हैं। फिर अगर ट्रांसपोर्ट की थोड़ी सी बात कर लें तो must be transported in leak proof container. जब भी ट्रांसपोर्ट करेंगे तो लीक प्रूफ कंटेनर में ट्रांसपोर्ट करेंगे। Must not be transported with food, खाने पीने वाले आइटम के साथ इसको हम ट्रांसपोर्ट नहीं करते हैं। ठीक है, प्रिजर्वेशन ऑफ रिकॉर्ड, जो रिकॉर्ड हम खरीदते बेचते हैं ऊपर इसका मेंशन किया था मैंने, must be preserved at the premises, जो भी रिकॉर्ड है आपको अपनी जगह पे मेंटेन करने हैं जहां पे उसको बेचा गया है for the period of 2 year, यानी कि जो रजिस्टर आप बना रहे थे उसको कम से कम आप 2 साल के लिए क्या करेंगे, मेंटेन करके रखेंगे, अपने पास सीमित रखेंगे, क्योंकि आपसे 2 साल तक का रिकॉर्ड मांगा जा सकता है।
From the date of sale और सप्लाई और the date on which entry was made in the book और रिकॉर्ड which ever is earlier. तो यानी कि दो साल, सीधी सी बात है, और और करके जैसे बताता हूँ ना मैं, तो सारी चीजें मेंशन हो जाती है। सिंपल सा फंडा है, आपने जिस तारीख में उसे खरीदा है या बेचा है तो उससे दो साल तक का आपको रिकॉर्ड वो मांगा जा सकता है, तो वो आपको मेंटेन रखना है। इसके अंदर कुछ ऑफेंसेस और पेनल्टीज हैं। कह रहा है पहला ऑफेंस, पहला अपराध क्या हो सकता है, इंपोर्ट और पोजेशन और sale of any poison not mention in the act. आप ऐसे पॉइजन को रख रहे हैं, बेच रहे हैं या इंपोर्ट कर रहे हैं जो एक्ट में मेंशन नहीं है, उसके अलावा किसी और तरह के पॉइजन को, तो आप गुनहगार हैं, तो आपको पेनल्टी पड़ेगी। पहले बार आप ऐसी गलती करते हैं तो जेल हो सकती है तीन महीने के लिए, ये पांच सौ रुपए का फाइन पड़ सकता है, ठीक है, या दोनों भी हो सकता है। दूसरी बार फिर रिपीट ये काम करते हैं तो छह महीने की जेल है और हजार रुपए का फाइन या दोनों हो सकती है, ठीक है। दूसरे तरीके का जो इसमें अपराध आता है वो ये है, possessing any poison whose possession is prohibited by the state government. मतलब स्टेट गवर्नमेंट ने कह दिया भाई हमारी स्टेट में तो ये पॉइजन अलाउड नहीं है, और उसके बावजूद आप उसको क्या कर रहे हैं, सेल कर रहे हैं, रख रहे हैं। तो ऐसे केस में जब पेनल्टी अगेन वही है, पहली पेनल्टी में तीन मंथ की जेल या पांच सौ रुपये फाइन या दोनों। दूसरी बार अगर रिपीट करते हैं तो छह महीने की जेल या हजार रुपए का फाइन या दोनों। तो दो अपराध हो गए, ठीक है। ऐसी इंपोर्ट वाला हो गया एक अपराध, ऐसे ड्रग पॉइजन को आप इंपोर्ट कर रहे हैं जिसकी मनाही है, और दूसरा हो गया स्टेट के द्वारा ऐसे पॉइजन को आप रख रहे हैं जिसको स्टेट ने मना कर दिया कि आप इसको हमारे स्टेट में तो नहीं बेचेंगे, दूसरे स्टेट में है तो कोई दिक्कत नहीं है। बात समझ में आ गई। और अगर गलती करते हुए पाए जाते हैं फाइनली, इससे पहले क्या होगा, in case it is believed that any poison is possessed और sold in contravention of act, act के उल्लंघन के करके कोई पॉइजन बेचा खरीदा जा रहा है तो वारंट इशू कर दिया जाता है, ठीक है ना, इशू ऑफ वारंट किसके द्वारा, तीन लोग कर सकते हैं, DM, district magistrate, sub divisional magistrate और कमिश्नर ऑफ पुलिस, इन तीनों में से कोई भी उसके खिलाफ वारंट जारी कर देगा, ठीक है। और जिसके पास वारंट होता है, person to whom warrants are directed have the power to enter and search the place in accordance with the warrant. तो जिसके खिलाफ वारंट जारी हो जाता है तो जो वारंट लेके जाता है अधिकारी, वो उसकी जगह को क्या कर सकता है, सर्च कर सकता है, वहां फाइंडिंग कर सकता है और जांच पड़ताल कर सकता है अकॉर्डिंग टू वारंट, ठीक है। तो पॉइजन में हमारे पास ज्यादा नहीं था, पॉइजन इतना ही है, छोटा सा टॉपिक था और ये चैप्टर हमारा खत्म हो गया, छोटू मोटू सा चैप्टर, ठीक है। बड़ा मजा आ रहा होगा सर, ये चैप्टर बहुत जल्दी खत्म हो गया। <laughs> चलो अगेन, ठीक है, इसको अच्छे से पढ़ना है बेटा, रिवाइज करना है, कुछ खास नहीं था ये तो फटाफट याद हो जाएगा। आ, करना क्या है, पढ़ना है, ठीक है ना। नोट्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे वीडियो के, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो, ठीक है। ये अपना मस्त और शानदार सा ऐप है जिससे बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं हजारों की तादाद में, ठीक है। आप भी जुड़ सकते हैं। कोर्स का प्राइस मात्र ग्यारह सौ रुपए है, ओके। और सबसे जरूरी चीज, पढ़ना है और रिवाइज करना है, ओके। All the best.